Welcome to SOLANKI NURSING CLASSES। तो आज अपन बात करेंगे GIT के डिसऑर्डर, जिसमें है अपना LIVER CIRRHOSIS। सबसे पहले अपन बात करेंगे इसमें क्या क्या अपन पढ़ने वाले हैं, टॉपिक क्या हमारा होगा। तो सबसे पहले अपन इसमें इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं, डेफिनेशंस को पढ़ेंगे, फिर इसके टाइप्स को देखेंगे, उसके बाद इसके कॉजेज़ की बात करने वाले हैं, फिर अपन पढ़ेंगे इसकी पैथोफिजियोलॉजी, साइंस सिम्टम्स को इसको पढ़ेंगे इसके अंदर अपन, एंड उसके बाद में अपन देखने वाले हैं इसके अंदर अपना साइंस सिम्टम के बाद में आएगा इसका अपन नेक्स्ट अपन डील करने वाले हैं इसके डायग्नोसिस के बारे में, एंड देन इसका मैनेजमेंट, एंड लास्ट वन इसका कॉम्प्लिकेशन। तो ये टॉपिक अपन आज डिस्कस करने वाले हैं किसके अंदर, LIVER CIRRHOSIS के अंदर। तो let we start LIVER CIRRHOSIS। सबसे पहले अपन बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन और इसका डेफिनेशन के अंदर। तो अपने यहाँ पर लिखा है कि रिने लेनेक, ये रिने लेनेक जो था इन्होंने ही सबसे पहले इस सिरोसिस जो ये वर्ड लिखा है, ये सिरोसिस जो नेम है इसको इन्होंने दिया था। तो मैं कह सकता हूँ कि first time this name was given by Rene Laennec. और इसी रिने लेनेक ने आपको बता देता हूँ कि इन्वेंशन किया था किसका, स्टेथोस्कोप का भी किया था। ये वर्ड कब इन्होंने दिया था सिरोसिस वर्ड, तो ये 1819, ठीक है, 1819 के अंदर LIVER CIRRHOSIS जो ये वर्ड है, सिरोसिस जो वर्ड है, ये इन्होंने दिया था। अब बात करते हैं इसके डेफिनेशंस की कि LIVER CIRRHOSIS क्या होता है। तो अपन LIVER CIRRHOSIS के बारे में पढ़ते हैं कि किसको कहते हैं LIVER CIRRHOSIS। देखिए यहाँ पर लिखा है Rene Laennec who give it the name cirrhosis 1819 also describe stethoscope। इन्होंने ही स्टेथोस्कोप को डिस्क्राइब किया था। एंड नेक्स्ट बात करते हैं अपन LIVER CIRRHOSIS किससे कहते हैं, तो यहाँ लिखा है it is a chronic progressive disease characterized by inflammations and fibrosis। यहाँ पर लिखा है कि क्रॉनिक प्रोग्रेसिव डिसऑर्डर होता है, यानी एक ये सडन एक दिन में नहीं होता है, धीरे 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 क्या होता है, ये बीमारी जो होती है वर्स होती जाती है और लीवर के अंदर क्या होता है, इन्फ्लामेशन हो जाता है और वहाँ पर फिब्रोसिस बन जाता है। ये इसके क्या होता है, करेक्टराइज फीचर्स होते हैं, जिसको अपन क्या कह सकते हैं, LIVER CIRRHOSIS कहते हैं। यहाँ और क्या लिखा है, structural changes and significant loss of liver function. और उस वजह से क्या होता है कि लीवर का जो स्ट्रक्चरल जो होता है, जो उसकी बनावट होती है लीवर की, वो चेंज हो जाती है और उस वजह से क्या होता है, लीवर का जो फंक्शन होते हैं वो भी लॉस देखने को मिल जाते हैं। एंड आगे क्या लिखा है हमने, degenerative and destruction of liver parenchyma cell. Liver की जो पेरेन्काइमा सेल्स होती है वो क्या हो जाती है, डीजनरेट हो जाती है और क्या होता है वहाँ पर डिस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। इसी को अपन क्या बोलते हैं, LIVER CIRRHOSIS कहते हैं। एंड नेक्स्ट वन अपन पढ़ने वाले हैं, क्या इसमें लिखा हमने, टाइप्स लिखा है। तो अपन मेनली इसमें LIVER CIRRHOSIS में 4 टाइप्स होते हैं। नंबर 1 होता है अल्कोहलिक, दूसरा होता है पोस्ट नेक्रोटिव, ती, तीसरा होता है बिलियरी एंड चौथा होता है कार्डियक सिरोसिस कहते हैं। ठीक है, ये 4 टाइप्स के क्या होते हैं, LIVER CIRRHOSIS होते हैं, जो चार टाइप्स हमने बताए। अब अपन डिस्कस करने वाले हैं कि इसे अल्कोहलिक क्या होता है, अल्कोहलिक सिरोसिस किससे कहेंगे। तो अल्कोहलिक सिरोसिस का मतलब है कि जो सिरोसिस होता है, जो लीवर को डैमेज हो रहा है, लीवर में फिब्रोस बन जाते हैं, वो किस वजह से बन रहा है, अल्कोहल की वजह से बनते हैं। तो इसको मैंने बोल दिया अल्कोहलिक सिरोसिस बोल दिया, पहला टाइप्स हो गया LIVER CIRRHOSIS का।
दूसरा लिखा पोस्ट नेक्रोटिक, मतलब क्या हुआ, अगर मान लो कोई लीवर के अंदर कोई इंफ्लामेशन इन्फेक्शन हुआ है, जैसे हेपेटाइटिस ए बी, हेपेटाइटिस सी हो गया है, उस वजह से क्या होता है लीवर जो होता है उसमें सेल के टिश्यू का नेक्रोस हो जाता है, उसको मैंने क्या बोल दिया, पोस्ट नेक्रोटिक सिरोसिस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है बिलियरी, और बिलियरी जो सिरोसिस होता है उसके होने का रीजन क्या होता है, तो जो बाइल डक्ट होती है, जहाँ से क्या होता है बाइल रिलीज होता है, बाइल निकलता है, वो बाइल डक्ट अगर मान लो कि वहाँ पर इंफ्लाम हो गई, ठीक है, वहाँ पर ऑब्स्ट्रक्ट हो गया, तो ये बाइल क्या होगा, लीवर से आगे नहीं जा पाएगा, ठीक है, या ये आगे पहुंच नहीं पाएगा, क्योंकि लीवर, बाइल को कौन बनाता है, लीवर बनाता है, और लीवर के द्वारा ये बाइल क्या होता है वापस बाहर निकलता है और कहाँ जाता है, ये गॉल ब्लेडर में स्टोर होता है। अगर ये बाइल वहाँ से यहाँ नहीं जा पाएगा, कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो गया और यहाँ पर क्या हो गया, लीवर के अंदर ये स्टोर होने लग गया, तो ये बाइल क्या करेगा, लीवर की सेल टिश्यू को डैमेज करना स्टार्ट कर देगा। इससे क्या होता है, यहाँ पर लीवर का सिरोसिस हो जाता है और इसको मैंने क्या बोल दिया, बिलियरी सिरोसिस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट उन्होंने क्या बात की, cardiac, cardiac cirrhosis. Cardiac cirrhosis का मतलब क्या होता है कि ये जो लीवर जो डैमेज होने वाला है, लीवर के फंक्शन लॉस क्यों होते हैं, इसके होने के पीछे रीजन क्या है, कार्डियक होता है, यानी कि राइट वेंट्रिकल जो होता है कार्डियक का, ठीक है, राइट हार्ट फेलियर या राइट वेंट्रिकल फेलियर की वजह से क्या होता है, लीवर में डैमेज होता है, और इसको मैंने क्या बोल दिया, कार्डियक सिरोसिस के नाम से जानते हैं। और कार्डियक सिरोसिस जब भी होगा तो उसमें एक आपको आइडेंटिफिकेशन, एक अपीयरेंस मिलेगी लीवर की, वो कैसे हो जाती है, नटमेग, यानी कि जो जायफल होता है उसकी तरह क्या होता है, लीवर का अपीयरेंस देखने को मिलता है। इस बात को थोड़ा ध्यान रखना, ये क्लासिकल साइन होता है। अब नेक्स्ट अपन क्या बात करते हैं इसके कॉजेज की। तो सर LIVER CIRRHOSIS के कॉज क्या होते हैं, कारण क्या है, क्यों ऐसा होता है? तो पहला मैंने बता दिया, मोस्ट कॉमन कॉज तो होता है अल्कोहल। अल्कोहल ज़्यादा इंटेक करने से क्या होता है, लीवर को डैमेज हो जाता है, ठीक है। दूसरा लिखा है मैंने ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ बाइल डक्ट, जो मैंने अभी आपको बताया बिलियरी सिरोसिस के बारे में, वही है। तीसरा लिखा है use of drug. Use of drug में आती कौन सी है, आइसोनियाजाइड। आइसोनियाजाइड के क्या होते हैं, साइड इफेक्ट होते हैं। आइसोनियाजाइड के साइड इफेक्ट कौन से होते हैं, तीन होते हैं। पहला होता है आई, दूसरा एन और तीसरा क्या होता है, एच होता है। तो फ्रेंड्स अपन बात करते हैं इस तीनों में आई का मतलब क्या होता है, आई से कौन सा साइड इफेक्ट होता है, आई से होता है आयरन का एक्युमुलेशन हो जाता है सेल माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। एन फॉर क्या होता है, न्यूरोपैथी कॉज करता है। और एच फॉर जो लिखा है वो क्या होता है, हेपेटाइटिस कॉज करता है। तो ये हेपेटाइटिस कॉज करता है, ये क्या होता है, इस ड्रग की वजह से क्या होता है, इसका साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। तो ये इसका कारण बन सकता है। एंड नेक्स्ट वन क्या लिखा है, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन डेफिशिएंसी, इस वजह से भी क्या होता है, लीवर डैमेज होने के चांसेस बढ़ते हैं। तो ये सारा क्या बता दिया हमने, कॉजेज की बात कर ली। नेक्स्ट अपन डील करते हैं इसके पैथोफिजियोलॉजी। पैथोफिजियोलॉजी में अपने लिखा है ड्यू टू इटियोलॉजिकल फैक्टर्स, कोई भी कारण हो सकता है जिससे क्या होगा, लीवर में इंफ्लामेशन इन्फेक्शन होगा और क्या होगी, लीवर की सेल टिश्यू डैमेज हो जाएंगे, जिसको लीवर नेक्रोसिस हो जाएगा और ये आगे जाकर फर्दर क्या लीड करता है, हमने पढ़ा LIVER CIRRHOSIS के नाम से इसको जानते हैं। अब मैं आपको बात करता हूँ इसके आगे बात में हमने क्या लिखा है इसके साइन और सिम्टम। साइन सिम्टम की अपन अगर बात करने बात करेंगे तो इसमें आप देख सकते हैं मैंने एक ट्रिक बनाई है और इन ट्रिक से द्वारा अपन सबको अपन पढ़ने वाले हैं। अब ट्रिक कौन सी है, तो मैंने लिखा है यहाँ पर फाका सांप घर पे है जिया, फाका सांप घर पे है जिया, ऐसा आपको याद करना है। फाका सांप घर पे है जिया, ये पीके ट्रिक्स हैं। अब फाका सांप में देखो पहले एफ फिर ए फिर सी फिर ए।
एफ का मतलब क्या होता है, यहाँ पर एक मेन जो मैं बता रहा हूँ, जो क्लासिकल बता रहा हूँ, नॉर्मल तो सबको पता होता है, लेकिन मैं वो बताने वाला हूँ जो क्लासिकल होते हैं, जिस, ठीक है। अब क्लासिकल मतलब जो हट के होते हैं वो साइन की बात करता हूँ। तो एफ फॉर क्या लिखा है यहाँ पर, एफ फॉर का मतलब होता है फैटर हेप्टियस। फैटर हेप्टियस एक साइन होता है, इसका मतलब क्या होता है, ब्रीथ ऑफ डेथ, यानी कि व्यक्ति को जो सांस लोगे इसमें जो है ना स्मेल आती है किसकी, जैसे कोई आदमी मरे हुए आदमी की जो सुगंध नहीं आती है, इस तरीके से यहाँ पर ब्रीथ की सुगंध आती है, उसको बोलते हैं फैटर हेप्टियस। इसमें मस्टी ऑर्डर इन ब्रीथ, उसकी ब्रीथ में कैसी ऑर्डर आती है, मस्टी ऑर्डर आती है। और इसके आने का रीजन क्या होता है, डाई मिथाइल सल्फाइड की जो लेवल होता है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, इस वजह से ये यहाँ पर देखने को मिलता है। क्लासिकल साइन ध्यान रखना इसका ये होता है LIVER CIRRHOSIS का। फिर ए फॉर क्या होता है, ए फॉर जो मेन साइन होता है इसका मैंने यहाँ लिखा है एस्टेरिसिक्स। एस्टेरिसिक्स का मतलब क्या होता है, फ्लैक्ट्री, फ्लैपिंग ट्रेमर, ऐसी को बोलते हैं लीवर फ्लैप के नाम से जानते हैं, ठीक है। सी फोर क्या होता है, सी फोर लिखा है कैप्यूट मेडुसा, इसी को बोलते हैं पाल्मर ट्रिन साइन। ये क्या होता है, ये कहाँ होता है, तो जो ये होता है अम्बिलिकल रीजन। इसके साइड में क्या होती है, बहुत सारे वेन होती है, ये वेन क्या होती है यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्या होती है, डायलेट हो जाती है, ठीक है। तो पेरी अम्बिलिकल वेन का डायलेट होना ये क्यों होता है, पोर्टल हाइपरटेंशन की वजह से होता है, और इसी को बोलते हैं पाल्मर ट्रिन साइन, और इसी को बोलते हैं कैप्यूट मेडुसा बोलते हैं। फिर ए फोर क्या होता है, ए फोर होता है एनोरेक्सिया, और एनोरेक्सिया क्या होता है, अर्ली साइन कहता है, इसका LIVER CIRRHOSIS का अर्ली साइन होता है, ये मोस्ट कॉमन होता है, इस बात का ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट वन हमने क्या लिखा, हमने ये हमने पढ़ लिया फाका पूरा हो गया। अब पढ़ते हैं सांप को। सांप के अंदर लिखा है एस, एस पर होता है स्पाइडर एंजियोटोमा, ठीक है, स्पाइडर एंजियोमेटा, और इसी को बोलते हैं स्पाइडर नेवी साइन। फिर लिखा है एच फॉर क्या होता है, हाइपोगोनाडिज्म। ए फॉर क्या होता है सर, फिर से हमने लिखा है ए फॉर, ए फॉर हमने बता दिया इसका, ए फॉर होता है एसाइटिस होता है, ठीक है, यानी ये क्या होता है, फ्लूइड का कलेक्शन हो जाता है पेरिटोनियल कैविटी के अंदर, ठीक है, ये वहाँ पर इंफ्लेमेशन देखने को मिलता है। और उस जगह पर अपन क्या करते हैं, लीव एंड शंट का द्वारा अपन क्या करते हैं, इसका ट्रीटमेंट किया जाता है, ध्यान रखना इस बात का भी। फिर आता है पी, पी फॉर क्या होता है सर, पी फॉर हमने लिखा है पोर्टल हाइपरटेंशन लिखा है, ठीक है, ये हो गया फाका साहब। अब घर पे के अंदर क्या है, जी फॉर घर, जी से मतलब होता है गायनेकोमेस्टिया, एस्ट्रोजन का लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, इसलिए क्या होगा यहाँ पर मेल के अंदर ब्रेस्ट का एनलार्जमेंट देखने को मिलता है, इसे बोलते हैं गायनेकोमेस्टिया, ठीक है। फिर लिखा है पर, पर का मतलब क्या होता है सर, यहाँ पर पोर्टल हाइपरटेंशन मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, ये हो गया पर। और है एच फॉर क्या होता है, हेपेटोमेगली, और एक होता है स्प्लिनोमेगली। और जी के अंदर क्या होता है, J for jaundice, I for indigestion और ए फॉर एनीमिया। ये सारे क्या होते हैं साइन सिम्टम आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट में अपन बात करते हैं इसके अंदर डायग्नोसिस की। अब डायग्नोसिस में क्या करेंगे, लिवर फंक्शन टेस्ट करवाएंगे, सीरम बिलीरुबिन का टेस्ट करते हैं, एल्कलाइन फॉस्फेट का अपन क्या करेंगे टेस्ट करेंगे, H G O two, H G P T, liver scan कर सकते हैं, सोनोग्राफी करवाएंगे, एब्डोमेन का एक्सरे कर सकते हैं, सी बी सी कर, करवाएंगे, और सी बी सी में आपको मिलेगा मोनोसाइट के जो लेवल है डब्ल्यू बी सी के अंदर वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। और फिर इसमें क्या लिखा है, फिर लिखा हमने लीवर बायोप्सी करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्या होते हैं यहाँ पर हमने डायग्नोसिस करवाकर अपन LIVER CIRRHOSIS का चेकअप कर सकते हैं। अब लास्ट में क्या आता है इसका मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट की अगर मैं बात करूँ, इसमें क्या लिखा है, elevated head of the bed करना है, क्यों करते हैं, ताकि शॉर्ट एस ओ बी जो होता है उसको मिनिमाइज कर सकते हैं। सोडियम इसमें क्या करना है, रेस्ट्रिक्ट करना है, क्योंकि ऑलरेडी क्या होता है बॉडी में फ्लूइड जमा हो, हो रखा है, तो फ्लूइड को अपन क्या करना है बाहर निकालने के लिए फ्लूइड और ज़्यादा जमा ना हो इसलिए क्या करेंगे सोडियम को रेस्ट्रिक्ट करेंगे। फ्लूइड इंटेक को भी कम करना है, विटामिन के को क्या करना है इंक्रीज करवाना है, क्योंकि ही प्लेस में है, हेमरेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं जब अपन पोस्ट यहाँ पर क्या करेंगे अपन जब लीवर का अपन क्या बोलते हैं सही अपन सर्जरी ट्रीटमेंट करते हैं तो वहाँ पर हेमरेज के चांस बढ़ जाते हैं, ठीक है।
डाइट कैसे दें? डाइट इंपॉर्टेंट है, इसमें हाई कैलोरी डाइट देंगे, हाई सोडियम कार्बोहाइड्रेट देंगे, लो फैट और लो प्रोटीन देंगे, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। डायबिटिक्स देंगे, एंटीबायोटिक देने वाले हैं अपन यहाँ पर। और क्या देंगे फ्रेंड्स, अपन आगे बात करते हैं इसके अंदर और अपना आता है, मैं आपको बता देता हूँ इस तरीके से। तो फ्रेंड नेक्स्ट हमने लिखा है कि एंटीबायोटिक अपन देने वाले हैं, ठीक है, एंटीबायोटिक देंगे। एंटीबायोटिक कौन कौन सी यहाँ पर देखे बात करते हैं, तो यहाँ पर से देखो अल्कोहल का उसको अवॉइड करने के लिए बोलना है, फैटी से डाइट के लिए मना करना है, नहीं लेना अब ज़्यादा। नियोमाइसिन सल्फेट देंगे एंटीबायोटिक, जो क्या करेगी यहाँ पर आपको बताया कि ये किल करती है, reducing the ammonia forming bacteria को मारने का काम करेगी, जिससे अमोनिया ज़्यादा ना बने। लैक्टुलोज अपन सीरम दे सकते हैं, ठीक है, जो स्टूल सॉफ्टनर होता है उसको देंगे, ताकि यहाँ पर जो अमोनिया है उसको क्या है इंटेस्टाइन में ट्रैक ट्रैप कर सके और डायरेक्टली इसको बाहर निकाल दिया जाता है, ताकि ज़्यादा एब्जॉर्प्शन ना हो, ठीक है। और ये क्या करेगा, हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी को रोकने के लिए काम आता है, इसमें ये ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस होता है लैक्टुलोज। फिर लिखा है सर्जिकल मैनेजमेंट में क्या करना है, लीवर ट्रांसप्लांट करवाते हैं, इसमें ध्यान रखना। और इसमें आपको बता देता हूँ कि इसमें इंसिजन जो लगाया जाता है, कट किस प्रकार से लगाते हैं, वो कट का शेप होता है इस तरीके से, ध्यान रखना। और अपन जब भी एटॉप्सी करते हैं या पोस्टमार्टम करते हैं तो उसमें इंसिजन लगाया जाता है वो कैसा होता है, वो इंसिजन इस तरीके से होता है। ये दो चीज़ आपको मैं नहीं बता रहा हूँ, इस पर थोड़ा फोकस करना, ध्यान रखना। और मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि सबसे पहली बार फर्स्ट टाइम जो हम बात करते हैं कि लीवर का ट्रांसप्लांट हुआ था वो किसने किया था, तो फर्स्ट ह्यूमन लीवर ट्रांसप्लांट किया था 1963 में किया था। करने वाले कौन थे, डॉक्टर डॉक्टर थॉमस स्टर्जी, यूएसए के अंदर इसको किया गया था, ध्यान रखना इस बात का। अब आते हैं इसके कॉम्प्लिकेशन। कॉम्प्लिकेशन कौन कौन से होते हैं, तो पोर्टल हाइपरटेंशन होगा, एसाइटिस होने को मिल सकता है, पेरिटोनाइटिस हो सकता है, ब्लीडिंग होता है, ठीक है, और कोगुलेशन ऑफ डेफिशिएंट, यानी कि यहाँ पर क्या है, ब्लड क्लोटिंग फैक्टर डेफिशिएंसी हो सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर एक क्या लिखा है, हेपेटोरिनल सिंड्रोम आपको देखने को मिल सकता है कॉम्प्लिकेशन के अंदर। अब करना है इसका नर्सिंग इंटरवेंशन, ठीक है, तो प्रोवाइड करना है supplementary vitamin A B C और के, फॉलिक एसिड देना है, थायमिन देना है बाहर से, रेस्ट्रिक्ट करना है सोडियम इंटेक को, फ्लूइड इंटेक को रेस्ट्रिक्ट करना है, असेस फॉर क्या लिखा है, प्री कोमा स्टेट को असेस करना है, ट्रेमर है, डेलीरियम को इसको क्या करना है, असेस करते रहना है, ठीक है। अवॉइड करना है मेडिकेशन, कौन कौन सी मेडिकेशन अवॉइड करनी है, तो यहाँ पर ओपियोइड्स हैं, सेडेटिव्स हैं, बार्बिचुरेट्स हैं एंड एनी हिपेटोटॉक्सिक मेडिकेशन जो क्या करती है लीवर को डैमेज करने का काम करती है, उनको क्या करना है वहाँ पर रेस्ट्रिक्ट करना है। तो ये था सर हमारा आज का टॉपिक, वो हमने पढ़ लिया LIVER CIRRHOSIS. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अगर आपको अच्छा लगे तो इस लाइक फ्रेंड्स इस वीडियो को जरूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में, ताकि उनको भी हेल्प मिले। शॉर्ट व्यू में आपको मैंने बता दिया, नई चीज़ आपको मैंने बताई यहाँ पर। जय श्री कृष्णा, thank you.